नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel DINESH TYC पर। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे थ्री गूगल हैक्स के बारे में जो आपके बहुत काम आएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने के लिए सबसे पहले आपको अपने जो है कोई भी ब्राउज़र पर चले जाना है। और पहला जो ट्रिक है वो ये है कि अगर आप अपने गूगल को हैंड राइट मोड में यूज़ करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर जाना है। जैसे ही आप थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो आपको यहाँ सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाना है। जैसे ही आप सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाएंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ दिख जाएगा हैंड राइट मोड। तो यहाँ इसको इनेबल कर देना है। जैसे ही आप इसको इनेबल वाले ऑप्शन को क्लिक कर देते हैं और जैसे ही इसे सेव कर देते हैं इनेबल करके, तो आप अपने गूगल को जो है हैंड राइट मोड में यूज़ कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं हम अपने दूसरे हैक के बारे में। तो दूसरे हैक में आपको अगर आप कोई भी इमेज को सर्च करते हैं और आप चाहते हैं कि उस इमेज वो इमेज आपको पीएनजी में मिले, तो ये भी आप गूगल के द्वारा कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि वो कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले जो भी इमेज आप सर्च मतलब सर्च करना चाहते हैं वो सर्च कीजिए और अपने जो गूगल को है डेस्कटॉप मोड में ओपन कर लीजिए। तो जैसे ही आप उसको डेस्कटॉप मोड में करेंगे तो आपको थोड़ी जूम कर लेना है और यहाँ आपको टूल्स वाले ऑप्शन पर जाना है। जैसे ही आप टूल्स वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो आपको यहाँ एक विंडो ओपन हो गई होगी। जैसे ही आप उस विंडो में टूल्स वाले ऑप्शन पर जाइए, कोई भी एक फ़ोटो सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पर आप टूल्स में चले जाइए। जैसे ही आप टूल्स में जाएंगे तो आपको यहाँ एक और विंडो शो हो रही होगी। यहाँ आपको कलर वाले ऑप्शन पर जाना है। जैसे ही आप कलर वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो यहाँ आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। आपको यहाँ ट्रांसपेरेंट इस वाले ऑप्शन को चूज़ करना है। जैसे ही आप इसको चूज़ करेंगे तो आपकी जो इमेज है वो पीएनजी में कन्वर्ट हो जाएगी और आपको बिना बैकग्राउंड के जो है इमेज आएगी। अब यहाँ से आप कोई भी इमेज को जो है डाउनलोड भी कर सकते हैं। इमेज को प्रेस करके रखिए और यहाँ डाउनलोड इमेज वाले ऑप्शन पर जाइए। इस प्रकार से आप पीएनजी इमेज को भी डाउनलोड कर सकते हैं गूगल से। ये बहुत ही आसान है। अब बात कर लेते हैं हम अपनी तीसरी ट्रिक के बारे में। तो तीसरी ट्रिक है, आप गूगल को मैथ कैलकुलेटर की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मान के चलो आपके पास कोई भी एक मैथ का जो है सवाल है, जैसे कि मान मान के चलो एट इंटू थ्री और आप सर्च कर देंगे तो ये जो है गूगल उसका आंसर आपको दिखा देगा। इसी तरह से अगर आपके पास कोई भी मैथ क्यूरी हो तो आप गूगल में सर्च कर सकते हैं और उसका आंसर पा सकते हैं। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।